महाराश्ट्र के मुख्य मंत्र एकनाचिंदे ने मोधी की तारीफ करते हुए कहा कि यह गर्व की बात है कि दुनिया भर के लोग प्रधान मंत्र नरेंद्र मोधी को एक महत्पपोर्णा नेता के रूप में देखते हैं पूरे में नरेंद्र मोधी को लोकमाल ने तिलक राश्ट्री पुरस्कार प्रदान किया गया इसी समारों में CM एकनाचिंदे ने मोधी के काम का ब्योरा पढ़ा और उनकी जमकर तारीफ की मुख्य मंत्र एकनाचिंदे ने कहा यह पुरस्कार पहले भी कई लोगों को दिया जा चुका है यह आज तक समाज में अच्छा काम करने वालों को दिया जाता रहा है शरत पवार को भी यह पुरस्कार दिया गया है इसलिए हम उन्हें बदाई देते हैं और तिलक समारक ट्रस्ट को दन्यवाद देते हैं महाराइश्ट्र के मुख्यमंतर एक नात्चिंद्यम थी तारीफ करते होे कहा कि यह गर्व की बात है कि दुनिया भरके लोग प्रधान मंतरे नरेंद्र मोदी को एक महत्तवपुर्ण नेता के रूप में देखते हैं पूरे में नरेंद्र मोधी को लोकमाल ने तिलक राश्ट्रि पुरस्कार प्रदान किया गया इसी समारों में स्यम एकनाचिंदे ने मोधी के काम का ब्योरा पढ़ा और उनकी जमकर तारीफ की उनके मंत्र एकनाचिंदे ने कहा यह पुरस्कार पहले भी कई लोगों को दिया जा चुका है यह आज तक समाज में अच्छा काम करने वालों को दिया जाता रहा है शरत पवार को भी यह पुरस्कार दिया गया है इसलिए हम उन्हें बदाई देते हैं और तिलक्स मारक ट्रस्ट को दन्यवाद देते हैं